CTET दिसंबर 2022 का जो फॉर्म फिलअप प्रोसेस है उसके ऊपर एक वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा था। तो उसके चलते मुझे ये पता चला कि Arunachal Pradesh का जो Exam City है वो सिर्फ एक सिटी दिया गया है। तो जाहिर सी बात है, बहुत लोग सोचेगा एक सिटी बोलेगा तो स्टेट का राजधानी को ही दिया दिया होगा ये सोचेगा, लेकिन राजधानी को नहीं दिया है। तो यहाँ पे जब हम फॉर्म भरते हैं CTET का, तो इसमें आपको स्टेट सेलेक्ट करने का जगह मिलता है, फिर आपका सिटी, Exam City. तो यहाँ पे Arunachal Pradesh के लिए सिर्फ नामसाई को ही सिटी में डाल रखा है। तो मुझे बात समझ में नहीं आ रहा है कि नामसाई को ही क्यों, दूसरा क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पे कोई ऑप्शन भी नहीं है, अलग ऑप्शन भी नहीं है। तो पहले तो जितना भी एग्ज़ाम्स हुआ है उसमें तो क्या होता था कि ईटानगर होता था, नाहरलगन, ईटानगर नाहरलगन होता था, उसके बाद फिर इधर उधर का कुछ कुछ सिटी जो रहता था। लेकिन अभी क्या हुआ है कि यहाँ पे डायरेक्ट ना ईटानगर है ना नाहरलगन है, डायरेक्ट नामसाई है। और जैसे यहाँ पे स्टेट एंड सिटी को सिलेक्ट करेगा तो यहाँ पे आपका टोटल वैकेंट कितना है और टोटल कैपेसिटी कितना है, कितना ऑक्यूपाइड कर चुका है, वो यहाँ पे शो करता है। लेकिन ये गलत है कि आप किसी स्टेट का जो Exam City है वो राजधानी को नहीं देके किसी दूसरा जगह को देना, ये गलत है। और ईटानगर से नामसाई मिनिमम 300 किलोमीटर से, उससे ज़्यादा है, जाहिर सी बात है उससे ज़्यादा है, मिनिमम 300 किलोमीटर से। और सबको पता है कि कैपिटल में ही मोस्ट ऑफ द पॉपुलेशन जो रहता है और जितना भी अलग-अलग एग्ज़ाम्स का जो एस्पिरेंट है वो कैपिटल में ही रह के मीन्स की तैयारी वगैरह करता है। अभी अब सोच के देखो, ईटानगर नाहरलगन को सिटी देने का जगह में नामसाई को दे दिया, अभी नामसाई तक कितने लोग जाएगा, इतना दूर है। बहुत लोग तो, हम नहीं बोल रहे कि नामसाई ख़राब जगह है या फिर वहाँ पे नहीं देना चाहिए, ऐसे नहीं बोल रहे। ईटानगर को दो, ईटानगर नाहरलगन को दो एक ऑप्शन में, फिर दूसरा ऑप्शन में नामसाई को भी रखो, तीसरा में बासर को रखो, क्योंकि बासर पे भी है ऐसे देने जगह। तो ईटानगर नाहरलगन को डायरेक्ट अवॉइड करके नामसाई करना तो ये तो गलत बात है। मोस्ट ऑफ द एस्पिरेंट तो ईटानगर नाहरलगन में ही है, हमको पता है और आप सबको पता होना चाहिए। तो ये सब फिर CTET जो है कि खुद से मन मर्जी ऐसे नहीं डाल सकता है, तो इसको स्टेट से कोई तो रिकमेंड किया है, तो रिकमेंड कौन कर सकता है, वो स्टेट का एजुकेशन डिपार्टमेंट बता पाएगा। तो जितना भी एस्पिरेंट है आपको क्या करना चाहिए, स्टेट का एजुकेशन डिपार्टमेंट को सवाल करना चाहिए। एग्जाम सिटीज़ का रिलेटेड यहाँ छानबीन किया है तो अब यहाँ पे देख सकते हो दूसरा स्टेट पे ढेर सारे ऐसे स्टेट है जहाँ पे तीन चार जगह में एग्ज़ाम सेंटर है, Exam City है।
लेकिन यहाँ पे Arunachal Pradesh का सिर्फ नामसाई पे है। ये तो गलत है, बहुत गलत है और बहुत लोगों के लिए ये मीन्स कि बहुत दूर भी होगा। तो इसलिए ईटानगर नाहरलगुन एक करके फिर नामसाई कर दो और बासर एक कर दो, ऐसे टाइप का कर देने से बहुत ही बेहतर होना था। इसलिए जितना भी एस्पिरेंट है आप सबको मैं यही कहूँगा कि आप स्टेट का एजुकेशन डिपार्टमेंट को सवाल कीजिए, किसने ये नामसाई को मीन्स की रिकमेंड किया। रिकमेंड किया तो किया, लेकिन उसका साथ स्टेट का जो राजधानी है ईटानगर, उसको क्यों नहीं किया? ये सवाल बनता है और करना चाहिए हर किसी को। उसके बाद जो CTET का ऑफिशियल वेबसाइट में जो कंटेक्ट आस्क में आप वेबसाइट में जा करके वहाँ पे आपको मेल भी मिलेगा, मेल एड्रेस भी मिलेगा, Contact Number भी मिलेगा, हेल्पलाइन नंबर भी मिलेगा। आपको ऑफिस आवर को कांटेक्ट करना चाहिए, पूछना चाहिए क्यों ऐसे किया है, किसने रिकमेंड किया है। और स्टेट में आप एजुकेशन डिपार्टमेंट को पूछना चाहिए। स्टेट में एजुकेशन डिपार्टमेंट का ही काम है ये, उन लोगों ने ही रिकमेंड किया होगा कि इसको Exam City दे दो, तभी तो जाके नामसाई को दिया है। CTET वालों को कहाँ से मालूम होगा नामसाई कहाँ है, इवन ईटानगर कहाँ है ये भी पता नहीं होगा। तो मैं आप सभी को यही बताने के लिए ये वीडियो को बना, बनाया है कि स्टेट का राजधानी को छोड़ के किसी दूर जगह पे आपका Exam City दे देना ये एक्चुअली गलत है। उसको दिया है बोल के नहीं बोल रहे, स्टेट राजधानी को भी देना चाहिए, क्योंकि मोस्ट ऑफ द एस्पिरेंट जो है कि स्टेट का राजधानी में ही रहता है और जितना तैयारी करने वाला भी अपना स्टेट का राजधानी में रह के, पीजी में रह के, रेंट लेके तैयारी करके बैठते हैं। तो स्टेट का राजधानी में होना चाहिए ये सब एग्ज़ाम। तो इस वीडियो को आप इन्फॉर्मेटिव लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जितना भी आपका बीएड कर रहा है, जितना आपका डीएलएड कर रहा है, जो CTET एग्ज़ाम देने जा रहा है, उन सभी के साथ शेयर कीजिए। इफ़ पॉसिबल Arunachal Pradesh का स्टेट गवर्नमेंट को, स्पेशली एजुकेशन डिपार्टमेंट को सवाल कीजिए ये क्यों, किस लिए हो रहा है। तो I hope कि ये वीडियो आप सभी के लिए इन्फॉर्मेटिव लगा हो।